बहुत लोग stock market में निवेश करते हैं या फिर करना चाहते हैं but with calculated risk तो क्या आपको भी share market में निवेश करना है पर इतना risk लेने के लिए आप तयार नहीं है तो आपके पास एक बहतरीन option है जो है ETF यानि की exchange traded fund तो इस वीडियो में जानते हैं ETF क्या होता है यह कैसे काम करता है और क्या ETF में निवेश करना आपके लिए एक बहतर option है या फिर नहीं हेलो दोस्तों मेरा नाम है नमिता पांडे और आप सभी का freedom हिंदी चैनल में स्वागत करती हूं तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं तो ETF क्या होते हैं इसको समझने से पहले हमको यह समझना होगा कि mutual funds क्या होते हैं और index क्या होते हैं ताकि आपको ETF समझने में कोई दिक्कत ना है और आप ETF को अच्छे से समझ सको तो mutual funds क्या होता है तो mutual funds जयानि कि जहां बहुत सारे लोग अपने पैसे एक जगा निवेश कर देते हैं mutual funds को दे देते हैं collectively और यह पैसा जो fund manager है जो एक expert है वो इन सारा जो जो भी पैसा उसने collect किया है उसको एक company में बहुत सारे companies है collectively खरीद लेता है तो ऐसे में बहुत सारे companies के जो share है जो वो खरीद के यह सारे investors को वापस दे देता है profit के रूप में तो यहां पर जो fund manager है इसका काम यह होता है कि एक company को identify करें based on कि सारे जो investors हैं उनका investment objective क्या है और साथ ही उनका risk appetite क्या है उस हिसाब से वो एक company को identify करता है और उसके shares वो खर एक mutual fund में invest कर देते हैं पर यहां डिफ्रेंट्स यह है कि यहां कोई expert नहीं होता और आपके पैसे यहां पर directly index में इन्वेस्ट हो जाते हैं तो index क्या होता है index basically वो होता है जब भी आप index funds में invest करते हैं index में invest करते हैं तो यहां पर वो sensex जैसे companies में और साथी Nifty 50 में ऐसे companies मे वो invest कर देता है तो यहाँ पर अगर आप सोच रहे हैं कि यह sensex क्या होता है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ जो भारत के top 30 सबसे बड़े companies होते हैं उनका shares हमें खरीदने को मिलता है तो यह होता है sensex investing वही अगर हम nifty की बात करें तो यह भारत के top 50 सबसे बड़े companies में इसका एक group होता है तो यहाँ पर इनका shares हमें खरीदने का मौका मिलता है इस तरह जब भी हम किसी भी index में पैसा लगाते हैं हमारे पास यह option होता है कि हम या फिर index में invest करें या फिर हम दूसरा option जो है ETF का इसमें invest करें तो उम्मीद करती हूँ अब आपको एक clear idea हो गया होगा कि mutual fund क्या होता है और index क्या होता है अब बात कर लेते हैं कि ETF यानि कि exchange traded fund क्या होता है जैसे कि इसके नाम से हमें पता चलता है exchange traded fund यानि कि हम ऐसे fund में निवेश कर रहे हैं ऐसे fund में अपने पैसे लगा रहे हैं जो exchange पर trade होता है यहां पर मैं आपको बता दूँ यह एक basket of securities है जिसका share जो है वो exchange पर trade होता है अब यह exchange क्या होता है वैल exchange एक ऐसा marketplace है जहां पर securities, commodities, derivatives और साथी बाकी के financial instruments जो है वो trade होते हैं तो जब हम ETF की बात कर रहे हैं तो यहां मैं आपको बता दूँ इसके features और साथी जो benefits है वो stocks, mutual funds और bonds से बहुत जादा similar है तो जब भी हम एक individual stock में invest करते हैं, individual stock को खरीदते हैं किसी भी company का तो trading कैसे होती है, throughout the day इसकी trading होती है और यह depend करता है कि इसका demand और supply कितना है अगर एक particular stock का demand बहुत जादा है तो यहां पर price बहुत जादा हो जाएगा accordingly जितना demand है उसके जो prices हैं वो भी throughout the day change होते रहते हैं, fluctuate होते रहते हैं वहीं अगर हम mutual funds shares की बात करें तो यहां पर भी एक professional manager होता है जो आपका पैसा shares में लगा देता है companies के shares को खरीद के आपको देता है अब समझ लेते हैं कि ETF काम कैसे करता है तो ETF में बहुत सारे investors जो हैं उनसे पैसा collect किया जाता है जैसे कि किसी भी mutual fund में पैसा collect किया जाता है और फिर ये किसी भी index को follow करता है तो उस index को follow करते हुए वो उसमें पैसा लगा देता है index को follow करना मतलब या फिर ये आपके पैसे sensex में लगा देगा या फिर आपके पैसे Nifty में लगा देगा, Nifty 50 में लगा देगा, etc. अगर, for example, आपने ETF में इन्वेस्ट किया है, तो वो जो कमपनी है, वो अगर Nifty को फॉलो कर रही है, उस Index को फॉलो कर रही है, तब वो सारे ही Top 50 Companies में इन्वेस्ट कर देगी आपका पैसा, अगर वो Sensex को फॉलो कर रही है, तब वो Top 30 Companies में आपका पैसा निवेश कर देता है, अब आप सोच रहे होंगे कि अगर, जो ETF है, Exchange Traded Fund जो है, अगर वो Index जैसा ही काम करता है, सेम टू सेम ऐसा ही है, यहाँ पर भी मैं Sensex में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, निफ्टी में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो यह different कैसे हुआ, मैं क्यों ETF को चुनू और Index को ना चुनू तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ETF यानि की Exchange Traded Fund, इसका मतलब कि यह कहीं न कहीं Trade हो ही रहा है, यह Exchange पर Trade हो रहा है, यानि कि यह NSC और BSC जो हमारे Stock Exchange है, वहाँ पर Trade हो रहा है, ETF सारे Trade हो रहे हैं, यानि कि यह Stock जैसे ही Perform करता है, Stock जैसे ही हो उपर नीचे इसके Prices होत अकाउंट, जी हाँ, वहीं दूसरी और अगर हम बात करें, mutual fund की और index की, यहाँ पर आपको किसी तरह की DMAT account की यहाँ पर ज़रुत नहीं है, अगर आप mutual fund और index में निवेश कर रहे हैं, तो यह बहुत ही बड़ा difference है, when we talk about ETF and mutual fund or even index, अब वापस समझ लेते हैं कि ETFs कैसे different है when it comes to mutual fund और even index, एक दब माई निवेश करेंगे, तो जब कि कोई mutual fund या फिर index fund है, यहाँ पर जो investors है, इन्वेस्ट करते हैं, तो जैसे जैसे इसकी requirement है, जैसे अगर say for example, नए investors को यहाँ पर जूड़ना है, तो बहुत सारे नए investors यहाँ पर जूड़ सकते हैं, ऐसे करके जो fund house जो है, यहाँ पर इसका जो की asset under management जो है, वो increase होता जाता है, वालों ती other hand, अगर हम ETF की बात करें, यह बहुत ही अलग तरीके से काम करता है, और यह काम करता है, जैसे की किसी company का stock काम करता है, इसका मतलब यह है, let's say for example, अगर कोई भी company जिसको पैसा रेस करना होता है, वो NFO launch करता है, यानि new fund offer को issue करता है market में, और यह आता है maturity period की बाद, यानि कि जब भी आप ETF में invest करते हैं, तो यहाँ पर एक limited specific time duration होता है, जहाँ पर investors invest कर सकते हैं, और उसके बाद कोई भी investor नया invested इसमें जूड नहीं सकता, तो यहाँ पर major difference यह भी है, कि यहाँ की asset under management का ETF मे increase नहीं होता, अब बड़ा सवाल यह आता है कि अब जब भी हम ETF में invest करते हैं, तो in return investors को क्या मिलता है, यहाँ जब भी हम mutual fund में invest करते हैं, तो investors को units allot होते हैं, उसी तरह मैं आपको बता दूँ, जब भी कोई ETF में invest करता है, तो उसे एक company का share मिल जाता है, जो equally सारे ही investors में divide होकर मिलता है, जैसे कि shares trade किये जाते हैं, वैसे ही ETF को trade किया जाता है, उस हिसाब से आपको profit मिल जाता है, आगे बड़ते हुए अब बात कर लेते हैं, कि कौन-कौन से ऐसे types of ETFs है, जो available है in India, तो अगर हम India की बात करें, तो यहाँ पर broadly तीन तरह के ETF होते हैं, पहला है equity ETF, दूसरा है debt ETF, और तीसरा है commodity ETF, तो यह तीन broadly main popular हैं, बहुत जादा popular ETFs हैं, जो आप India में trade कर सकते हैं, जापर भी, वहीं US में बहुत जादा ऐसे ETFs हैं, जहाँ पर आप trade कर सकते हैं, तो one by one हम जान लेते हैं, यह होता क्या है, अगर हम equity ETF की बात करें, तो जैसे कि इसके न आप ऐसे जगह invest कर रहे हैं, जो आपको company's के shares आपको लाके देंगे, और जैसे जैसे एक company बढ़ती है, profit उस हिसाब से आपको मिलता है, तो यहां पर भी जब आप equity ETF पे invest करते हैं, तो यह एक particular index में, index को follow करता है, तो 90% of the ETFs, they will follow only index, तो नबर परतीशवत ऐसे जो ETFs में, आप निवेश करते हैं, वो index, किसी ना किसी index को ही follow करते हैं, तो चाहे वो sensex index हो गया, चाहे वो nifty हो गया, nifty 50 हो गया, nifty next 50 हो गया, बहुत आरे ऐसे index है, जो इसको वो follow करता है, यहां पर basically काम ऐसा होता है, कि जब भी आप किसी index को follow कर रहे हो, तो जो benchmark already set है, उसी को replicate करक कि आपको वो profit मिलता है, यहां पर कोई ऐसा strategy नहीं होता, कि वो आपको benchmark से जादा returns लाकर दे, तो basically कोई भी index को जब भी आप follow कर रहे हैं, तो वो उतना ही return आपको लाकर देगा, साथी मैं आपको यह बता दू कि equity के अंदर, equity exchange traded fund के अंदर ऐसे दो परकार की होते हैं, एक यह कि जो company जहां पर आपने रिवेश किया है, वो company आपका पैसा ऐसे index funds में डाल देगी, या फिर दूसरा option उसके पास यह है, कि वो किसी sectoral funds को, sectoral ETFs जो है, उसे follow करें, sectoral ETFs क्या है, sectoral ETFs basically ऐसे group of companies हैं, जिसका bonds जो आप है, खरीदते हो, तो यह हो सकता है IT ETF, यह हो सकता है banking का, यह हो सकता है, technology का, तो it is based on the theme, या फिर it is based on the sector, मतलब यहाँ पर group of companies हैं, वो एक sector में belong करते हैं, infrastructure एक sector हो गया, real estate एक sector हो गया, तो ऐसे करके बहुत सारे group of companies हैं, जो एक sector में आ जाते हैं, और इसका आप ETF खरीदते हैं, exchange traded funds, इनका जो bonds है या फिर stocks हैं, यहाँ पर आ bond किया जाता है, तो इसे हम debt ETF बोलते हैं, यहाँ पर आपका पैसा कहा जा रहा है, अगर आप इसमें invest कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी आपका पैसा government bonds में जा सकता है, corporate bonds में जा सकता है, etc. अगर आप यहाँ पर सोच रहे हैं, कि मैं directly bonds क्यों ना खरीद लो, मैं ETF bond ही क्यों खर यानि कि आप कभी भी इसका जो bonds है, बेच सकते हो, खरीच सकते हो, और यह trade भी हो रहा है, अगर हम bonds की हम बात करें, तो यहाँ पर आपको एक set maturity के बाद ही आप अपना पैसा liquidate कर सकते हो, यहाँ पर liquidity उतनी जादा है नहीं, on the other hand, आपको debt ETF में जादा liquid मिलता है, यानि कि आप कभी भी अपना पैसा चाहो तो निकाल सकते हो, और तीसरा type है commodity exchange traded fund, commodity exchange traded fund यानि कि आप चाहो तो gold ETF में invest कर सकते हैं, चाहो तो silver में invest करो, या फिर oil में invest करो, या फिर किसी भी प्रकार का commodity जो है, उसमें आप इधर invest कर देते हैं, इन सारे में मैं आपको बता दू, gold ETF क्यों मैं invest करों, तो यहां पर मैं आपको बता दू, जब भी recession आता है, 2009 भी आया था, और जब भी ऐसा trend देखा गया है, कि जब भी recession आता है, बहुत जादा लोग जो हैं, जादा तर लोग जो हैं, वो gold में निवेश कर देते हैं, आगे चलके ऐसे predict भी किया जा रहा है कि recession आ सकता है, ऐसा देखा जा रहा है कि बहुत सारे लोग जो हैं, वो gold में invest कर देते हैं, तो इसलिए आपको gold ETF में निवेश करना चाहिए, आप आगे बढ़ते हुए जान लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे advantages हैं, कि क्यों आपको ETF में निवेश करना चाहिए, अगर मैं पहले advantage की तो पहला advantage यह है कि आपको जो expense ratio बहुत ही कम भरना पड़ता है, जी हां, जब भी आप ETF में invest कर रहे हैं, तो यहां पर आपको बहुत ही low expense ratio भरना पड़ेगा, when compared to अगर आप mutual fund में invest कर रहे हैं, या फिर अगर आप index में भी invest कर रहे हैं, तो जब भी हम index में invest कर रहे हैं, त तो यहां पर भी बहुत ही minimum expense ratio है, जो आपको लग सकता है 0.01% से लेकर 0.1% तर, तो बहुत ही nominal यहां पर expense ratio आपको भरना पड़ेगा, वहीं दूसरे type की अगर हम बात करें, जो है debt ETF की, तो यहां पर भी आपको बहुत ही minimal expense ratio भरना पड़ेगा, जो है 0.1% से लेकर 0.3% तक का ही, वहीं अगर हम gold ETF की बात करें, अगर हम commodity ETF की बात करें, तो यहां पर आपको जो expense ratio है, थोड़ा जादा भरना पड़ सकता है, और usually जो expense ratio यहां पर आपको भरना पड़ेगा, वह होगा 0.5% से लेकर 1% तक, तो यहां पर थोड़ा जादा आपको expense ratio भरना पड़ेगा, पर फिर भी मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप किसी भी ETF में invest करते हैं, तो आपको जो mutual fund में, जितना mutual fund में expense ratio भरते हैं, जो piece भरते हैं, वो बहुत जादा होता है when compared to ETFs, तो पहला advantage आपको यह मिलता है कि यहां पर expense ratio बहुत कम है, बहुत ही nominal है, affordable है, आप एक कर सकते है वहाँ दूसरा benefit आपको यह मिलता है कि it is highly liquid, इसका मतलब यह है कि क्योंकि यह ETFs हैं वो लगातार पूरे दिन जो है stocks को खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं, तो यह highly liquid भी है, अगर आप देख रहे हैं कि कोई ETF का जो price है वो उपर हो गया है, और आगे चलकर आपको यह predict करते ETFs आपको ज्यादा liquidity प्रदांत करते हैं, अपना profit आप जल्दी से redeem कर सकते हैं, आपको liquidity या flexibility ऐसे रूप में मिलती है कि अगर आप देख रहे हैं कोई भी security जो है, वो अच्छा perform नहीं कर रहे हैं, उससे अच्छे profits नहीं मिल रहे हैं, तो आप quickly किसी और security में shift हो जाते हैं, आपको मिलता है, जो आपको mutual fund में नहीं मिलता, तिसरा benefit आपको ये मिलता है, कि जब भी आप ETF में इंवेस्ट करते हैं, तो यहां पर आपको ये मुखा मिलता है, कि आप एक के सांत बहुत सारे companies में इंवेस्ट कर सकते हैं, आपको ये तरह का diversification भी मिलता है, कि एक सांत ही बहुत सारी companies के shareholders बन जाते हैं. चौफा benefit आपको ये मिलता है कि ये passively in जो भी investment आपने किया है, वो passively managed होता है. इसका मतलब ये है कि जब भी आप ETF में invest करते हैं, तो ये बहुत कम risky है when compared to investing in mutual funds. तो क्योंकि ये passively managed होता है, इसका मतलब ये कि, क्योंकि जब भी आप इसमें पैसे लगाते हैं, तो ये top companies में ही पैसे लगाते हैं, जहां पर आपको जादातर profits मिल सकता है, when compared to mutual funds, ये बहुत ही जादा अच्छा option हो सकता है आपके लिए. जहां हम mutual fund में देख रहे हैं कि आप small cap companies में भी invest कर सकते हैं, चोटे-चोटे startups में invest कर सकते हैं, उसका share आप खरीद सकते हैं, या फिर mid cap companies में invest कर सकते हैं, या फिर large cap companies में, although आपके पास वो option है. ETS में जब आप invest करते हैं, तो यहां पर आपको ये assurity मिलती है, कि आप best performing companies का ही share खरीद रहे हैं, और आपको profit मिलेगा. और next benefit ये है कि यहां पर कोई minimum investment नहीं है, आप जितना चाहे उतना आप invest कर सकते हैं. आगे बरते हुए जान लेते हैं कि यहां पर tax implementation कैसे होता है, तो यहां पर मैं आपको बता दूँ, यह करीब करीब mutual fund जैसा ही काम करता है, जहां पर अगर हम equity mutual fund में invest करते हैं, तो यहां पर आपको capital gains पर tax भरना परता है, तो similarly, जब भी आप ETF में capital gain, जो भी तरह का capital gain अगर आपको होता है, तो उस पर आपको tax भरना परता है, पर यहां पर आपको यह देखना होता है, कि क्या आप short term gain कर रहे हैं, या फिर आपको long term gain मिल रहा है, अगर आपको short term gain मिल रहा है, यानि कि अगर आप 1 साल से अंदर कोई भी unit अगर बेच दे, bonds बेच कर, stocks बेच कर, या shares को बेच कर profit लेते हैं और वो profit एक लाग से जादा है तब आपको long term capital gain भरना पड़ेगा जो होगा 10% का वहीं अगर हम debt ETF और commodity ETF की बात करें तो यहां पर भी आपको short term capital gain और long term capital gain भरना पड़ेगा और दोनों ही similar है इसका मतलब यह कि अगर debt में अगर आप अगर आप commodity में invest कर रहे हैं यानि कि 3 साल से पहले अगर आप कुछ बेच कर profit लेते हैं तो आप as per your tax lab आपको tax भरना पड़ेगा तीन साल के बाद अगर कुछ redeem करते हैं अपना profit तो आपको 20% का tax lab भरना पड़ेगा तो इस पूरे वीडियो से उमीद करती हूं कि आपको समझ आ गया होग यह मैं आपको recommend करूंगी कि आप ETF में तभी invest करें जब आप एक beginner है और आपको stock market में invest करना है पर आपको उतना idea नहीं है और उतना risk आपको नहीं लेना पर आपको एक experience चाहिए तब आप ETF में invest करें पर मैं आपको यह भी बताऊंगी कि जब भी आप investment कर रहे हैं कहीं भी प्राप्त कर लें और तभी कोई investment decision आप लें अगर आपको इन detail जाना है कि stock में कैसे निवेश किया जाता है mutual fund में कैसे निवेश किया जाता है या फिर कोई भी investment instrument को आप explore करना चाहते हैं तो उसके लिए आप download कर सकते हैं Freedom App Play Store या App Store से आप यह app download करें और पूरा पूरा knowledge प दिवाना ना भूलें thank you for watching freedom get wire and break free